Gangster love next episode. Hari, Raghu और पुलिस इंस्पेक्टर वानी को ढूँढने की कोशिश कर रहे थे। हरी ने छोटे से कहा, यहाँ का कोना कोना छान मारो, कोई तो ऐसी जगह होगी जो हमसे छूट रही है। छोटे ने, रघु ने हाँ में सिर हिलाया था कि तभी इतने में सब लोग वहाँ आ गए। ये हवेली मुंबई के एक सुनसान इलाके में स्थित थी, जिसके कारण यहाँ आना जाना रात के समय बिल्कुल ना के बराबर था। अंधेरा बहुत ज़्यादा था, ऐसे में वानी और वानी को ढूंढना बहुत ही मुश्किल था। हरी अब जल्दी से हवेली के पीछे बने गार्डन की तरफ़ भागा। वानी की वजह से वो इस समय बेख्याली में ही जा रहा था। वो चले ही जा रहा था कि तभी अचानक से किसी ने उसके सिर पर वार किया। हरी की वार से एक चीख निकल गई। दर्द से हरी की चीख निकली और उसने सिर को पकड़ लिया कि तभी उसे आने वाले खतरे का एहसास हुआ और वो सतर्क हो जल्दी से मुड़ा तो अंधेरे में एक हाथ उसकी तरफ़ बढ़ा था, मगर उसने जल्दी से उसे रोक एक झटके में उस आदमी का हाथ पकड़ उसे पछाड़ दिया। तभी दो और आदमी उसकी तरफ़ मुड़े तो हरी ने फुर्ती दिखाकर दोनों को वार को अपने आप से रोक लिया। बंदूक की गोलियों से उन, उन्हें मौत के घाट उतार दिया। हरी को अब समझ आ गया था कि शिवा कहाँ छुपा है, इसलिए वो अंधेरे में और आगे बढ़ गया। काफ़ी देर तक चलने के बाद पेड़ पौधों को लांघ कर वो अब उनके पीछे बनी एक हवेली के सामने खड़ा था। हरी ने जल्दी से पुलिस को कॉल किया और शिवा के गुंडों ने हरी को घेर लिया। शिवा के आदमी असलम ने हरी के मुँह पर मुक्का मारते हुए कहा, बता, गोली खा के मरेगा या मार खा के? हरी ने खुद को संभाल कर सीधा खड़ा किया और एक झटके में असलम से उसकी राइफल छीन एक जोरदार मुक्का उसकी नाक में मारते हुए कहा, तू क्यों कोशिश करता है असलम? हरी को मारने वाला अभी इस दुनिया में पैदा नहीं हुआ है। इतना कहकर हरी शेर की तरह उन गुंडों पर टूट पड़ा और उन लोगों पे लात और घूंसों की बारिश कर दी। हरी उन सबको उठा उठा कर पटक रहा था। हरी उन सभी पर भारी पड़ रहा था। इसके चलते उसके कुछ ही देर में बहुत सारे आदमियों को ढेर कर दिया, मगर उसके आगे बढ़ने पर एक बार फिर शिवा मोहम्मद के आदमियों ने उसका रास्ता रोक लिया। उनके हाथों में बंदूकें थीं और उन्होंने हरी को जैसे ही फायर किया, पर एसीपी ने बीच में आकर हरी को बचा लिया। वो उसे लेकर दूर जा गिरा। उन दोनों को देख एक बार फिर उन आदमियों ने उन दोनों पर ही वार करना चाहा, मगर रघु ने वहाँ पहुंचकर उन सबको मौत के घाट उतार उतार दिया। थोड़ी ही देर में पुलिस ने उस जगह को घेर लिया, जिसकी भनक शिवा यानी कि मोहम्मद को लग चुकी थी। उसका खेल खत्म हो चुका था। उसे पता चल चुका था कि उसे उसका माल नहीं मिलने वाला था और ना ही वानी। उसने जल्दी से वानी का हाथ पकड़कर कहा, चलो मेरे साथ। वानी ने उसकी हरकत का विरोध करते हुए कहा, छोड़ो मुझे, मैं कहीं नहीं जाऊंगी। मैं gangster love last episode. Shiva यानी कि मोहम्मद वानी को ज़बरदस्ती अपने साथ ले जा रहा था। वानी ने उसकी हरकत का विरोध करते हुए कहा, छोड़ो मुझे, मैं कहीं नहीं जाऊंगी। पर शिवा वानी को अपने कंधे पे उठा लेता है। वानी ने अपने हाथ पैर चलाना शुरू कर दिया और वो ज़ोर ज़ोर से चिल्लाने लगी। शिवा मोहम्मद वानी के चीखने पर गुस्से से वानी से कहता है, चुप, अगर ज़्यादा चिल्लाई तो अभी के अभी तुम्हें उठाकर फेंक दूंगा। वानी ने उसकी बात सुन डरते हुए कहा, छोड़ो, कहाँ ले जा रहे हो मुझे, बताओ। वानी खुद को उससे आज़ाद कराने के लिए उसकी पीठ पर अपने मुक्कों से बारिश करती है, पर मोहम्मद को कोई भी फ़र्क नहीं पड़ता। छोड़ो मुझे, छोड़ो। वानी लगातार चिल्लाए जा रही थी, पर मोहम्मद वो तो उसे किसी भी तरह अपने साथ ले जाना चाहता था। तभी उसका एक आदमी वहाँ आया और उसने कहा, मोहम्मद ये कहाँ? मोहम्मद चारों तरफ से पुलिस ने हमें घेर लिया है, निकलना बहुत ज़्यादा मुश्किल है। ये सुनकर मोहम्मद ने गुस्से से कहा, बकवास बंद करो और बस गाड़ी बाहर निकाल, हम नीचे सुरंग के रास्ते से जाएंगे। उसकी बात सुन वानी की हालत ख़राब हो गई। पता नहीं ये आदमी उसे कहाँ लेकर जा रहा है। उसे हरी की याद आने लगी। वानी अब और हाथ पैर चलाने लगी थी कि मोहम्मद ने उसे नीचे उतार एक चांटा ज़ोरदार उसके गालों पर रसीद कर दिया। वानी इससे दूर जाकर गिरी। मोहम्मद के थप्पड़ की वजह से उसके होठों के किनारों से खून निकल आया। साथ ही उसके पेट में ज़ोर का झटका लगा, जिससे उसका पेट भी दर्द करने लगा। उसकी आंखों से आंसू बह निकले। वो अभी संभल भी नहीं पाई थी कि अगले ही पल शिवा ने उसकी बाजू पकड़ उसे उठाते हुए कहा, अब एक बार और कोई हरकत की तो मैं तुझे मार डालूंगा।
इतना कहकर मोहम्मद ने नीचे बैठकर वहाँ से मिट्टी हटाई तो वानी की आँख फटी की फटी रह गई। नीचे ज़मीन में एक दरवाज़ा बना हुआ था। दरवाज़ा खोल मोहम्मद यानी कि शिवा ने वानी को अंदर ज़बरदस्ती गोद में उठा लिया और अंदर ले जाना चाहा कि तभी किसी ने उसे जाने से रोक लिया। मोहम्मद मुड़ा तो हरी ने एक गुस्से में मुक्का उसके मुँह पे मार दिया, जिसकी वजह से वानी उसकी गोद से गिरने को हुई, पर हरी ने उसको अगले ही पल अपनी बाहों में खींच लिया, संभाल कर उसे सहारा देकर खड़ा किया। उसने एक नज़र वानी को देखा ही था कि मोहम्मद उस पर टूट पड़ा। मोहम्मद ने गुस्से में हरी के मुँह पर वार करते हुए कहा, वानी को ले जाने से पहले आज मैं तेरा दी एंड करके जाऊँगा। वानी हरी को इस तरह देख चिल्लाई और उसके पास आने को हुई, मगर हरी ने उस पर गुस्सा करते हुए कहा, दूर रहो। वहीं खुद को मोहम्मद के बारे वार से संभाल कर हरी अब अपनी ताकत दिखा मोहम्मद को अपने दोनों हाथों से ऊपर उठा नीचे पटक दिया। किसी पागलों, पागल आदमी की तरह उसे मारने लगा। वानी हरी को इस रूप में देखकर कांप उठी। उसने हरी को रोकना चाहा क्योंकि उसके हाथ में चोट लग चुकी थी और उसके हाथ से लगातार चोट खून बह रहा था, पर हरी को तो कोई होश ही नहीं था। हरी के पास जाने को हुई कि उससे पहले ही मोहम्मद के दो आदमियों ने हरी पर पीछे से हमला कर दिया, पर हरी पर जैसे तो कोई असर ही नहीं हो रहा था। वो सिर्फ मोहम्मद यानी कि शिवा को मारे जा रहा था। इतने में ही रघु वहाँ पर आ गया और उसने दोनों आदमियों को पकड़कर नीचे पछाड़ दिया। पुलिस भी आ चुकी थी। एसीपी ने हरी से कहा, रुको, रोको इसे। और एसीपी ने हरी से कहा, हरी तुमने वादा किया था कि तुम मोहम्मद को जिंदा पुलिस के हवाले करोगे, छोड़ो इसे। वहीं रघु ने हरी को संभालने की कोशिश की, पर हरी के आँखों में तो आज खून सवार था। वो मोहम्मद को मारने ही वाला था। मोहम्मद की ही वजह से उसके पापा, उसकी मम्मी, उसकी छोटी बहन, जिन्होंने इस आदमी की वजह से उसने खो दिया था, आज एक बार फिर वो उससे उसकी ज़िंदगी यानी कि वानी को छीनने की कोशिश कर रहा था। इधर वानी ने हरी को इस तरह बेकाबू होते देखा तो खुद उसे देख डर गई। उसने अगले ही पल बेहोश होकर गिर पड़ी। तो रघु ने कहा, हरी, हरी भाभी। पर हरी नहीं रुका तो रघु ने उसे झकझोरते हुए कहा, हरी भाभी बेहोश हो गई हैं, रुक जा।
हरी ये सुन रुक गया और एक नज़र वानी को देखा तो वो जल्दी से मोहम्मद को छोड़ वानी के पास भागा। वहीं हरी जैसे ही वानी के पास गया, वैसे ही मोहम्मद ने हरी पर गोली चलानी चाहिए कि इतने में ही एसीपी ने आकर भाई मोहम्मद को गोलियों से छल्ली कर दिया और उसने दम तोड़ दिया। मोहम्मद मर चुका था। वहीं हरी ने सब छोड़ जल्दी से वानी को अपनी गोद में उठा लिया और उसे बाहर ले जाते हुए कहा, सब, सभी लोग निकलो यहाँ से, हर जगह पर बारूद बिछी हुई है। ये कहते हुए हरी अब वानी को लेकर बाहर निकल आया और उसके साथ बाकी सारे लोग निकल, बाहर निकल आए। उसकी दुनिया इस धमाके के साथ ख़त्म हो चुकी थी। मोहम्मद और मोहम्मद की दुनिया आज ख़त्म हो चुकी थी। इधर धमाके के डर से वानी ने कसकर हरी को अपनी मुट्ठी में भींच लिया। ये महसूस कर हरी ने अपनी गोद में वानी को देख हैरान होते हुए कहा, तुम तुम नाटक कर रही थी ना? वानी ने उसकी आवाज़ सुन अपनी आँखें खोल दी। हरी ने उसे अपनी गोद से खड़ा करते गुस्से में कहा, क्या हरकत थी ये वानी? पता है मैं कितना डर गया था, मेरी जान निकल गई थी। वानी ने मना करते हुए कहा, नहीं नहीं, वो सॉरी, पर आप रुक ही नहीं रहे थे। उस मोहम्मद को मारे जा रहे थे। यहाँ तक कि आपको होश ही नहीं था कि आपको कितनी चोट आई है। वानी ने इतना ही कहा था कि हरी का हाथ पकड़ना चाहा। हरी ने गुस्से में उसका हाथ झटकते हुए कहा, चुप चुप, खबरदार जो एक शब्द भी अपने मुँह से निकाला। खुद को झांसी की रानी समझती हो। किसने कहा था हरिजान के पास जाने के लिए? मोहम्मद बहुत खतरनाक था। तुम कैसे किसी पर विश्वास कर सकती हो? वानी ने उसे अपनी सफ़ाई देना चाही, मगर हरी ने उसे अपनी गुस्से भरी लाल आँखों से देखा। तो वानी ने अपना थूक थूक गटक कर कहा मे, मेरी बात तो सुनिए। मगर हरी ने एक बार फिर उसका हाथ झटकते हुए कहा, अपनी बकवास बंद करो, तुम घर चलो, मैं तुम्हें अच्छे से बताता हूँ। उसकी बात सुन वानी डर गई कि तभी हरी ने सिर उठ पकड़ते हुए कहा, कितनी चोट लगी है, कुछ होश है? ये तक भूल गई कि अकेली नहीं हो तुम। तुम्हें अगर कुछ हो जाता तो मैं भी मर जाता। वानी ने भी अब उस पर भड़कते हुए कहा, कैसी बातें कर रहे हैं? हरी ने उखड़ते हुए एक बार फिर उसका हाथ झटकते हुए कहा, वहीं उन दोनों को झगड़ता देख रघु आया और शिवा से और हरी से कहा, चलो बाकी की लड़ाई घर पर कर लेना। हरी ने रघु की बात सुन उसे घूरा तो वो बस अपनी बत्तीसी दिखाकर वहाँ से चला गया। वहीं वानी रोते हुए हरी को देखने लगी तो हरी ने अपनी आँखें भींच ली और अगले ही पल आँखें खोल वानी को अपनी गोद में उठा लिया। इधर और अपनी गाड़ी में बिठा लिया। वानी ने एक बार फिर कोशिश करनी चाहिए हरी से बात करने की। वानी ने कहा, प्लीज़ सुनिए ना, मैं बस आपकी मदद करना चाहती थी। मैं सच में आपकी बहुत मदद करना चाहती थी, प्लीज़ मेरी बात सुन लीजिए। वानी ने अपना सिर ना में हिलाते हुए कहा, नहीं, मेरी बात सुनिए। शिवा शिवा का फ़ोन आया था कि आपको गोली लगी है और आप हॉस्पिटल में हैं, इस वो मुझे लेने आ रहे हैं, तो मुझे कुछ नहीं सूझा और मैं उनके साथ चली गई। वहीं हरी और वानी अपने फ्लैट पर आ जाते हैं। वानी हरी की चोटों पर मरहम लगाती है और दोनों एक दूसरे को प्यार से देखते हैं। मोहम्मद यानी कि शिवा का अंत हो चुका था। पुलिस ने भी मोहम्मद के सारे काले कारनामे, उसके इलीगल धंधों को हटा दिया था। साथ ही साथ सोनिया के पापा ने हरी को मोहम्मद जैसे अपराधी को ढूँढने में मदद करने के लिए हरी को पुरस्कार देना चाहते थे। दरअसल हरी ने पुलिस को छः महीने पहले ही सरेंडर कर दिया था और उन्हें उसके गुंडे बनने का राज भी बता दिया था और अपनी असली पहचान भी। तो पुलिस ने भी हरी की मदद की और मोहम्मद का खात्मा हो सका। मोहम्मद यानी कि शिवा के कई कोठे थे, इन पर वो लड़कियों को ज़बरदस्ती रखता था। दो साल बाद हरी ने अपनी खुद की रेसलिंग इंस्टीट्यूट खोला था, जहाँ पर वो लड़के और लड़कियों को रेसलिंग सिखाता था। ये इंस्टीट्यूट उसने पट, पटना में, जहाँ उसके मम्मी पापा की ज़मीन थी, जिस ज़मीन की वजह से उसने अपने मम्मी पापा को खोया था, वहीं उसने रेसलिंग इंस्टीट्यूट खोला था। दरअसल वानी हरी मुंबई छोड़कर पटना आ चुके थे। मुंबई ने उन्हें बहुत दर्द दिए थे। शाह साथ ही साथ रघु भी रघु भी हरी का साथ देता था। रघु ने भी एक सिंपल सी लड़की से शादी कर ली थी, जिसका नाम कंचन था। कंचन अनाथ थी। वानी और कंचन स्कूल फ्रेंड्स थीं।
रघु और कंचन भी अपनी मैरिड लाइफ अच्छे से जी रहे थे। वहीं वानी के मम्मी पापा भी वानी के लिए खुश थे। वहीं सत्यम भी कॉलेज में आ चुका था। गौतम जी ने हरि को माफ़ कर दिया था। वानी के मम्मी पापा मुंबई में ही रहते थे। वहीं वानी ने एक प्यारी सी बेटी को जन्म दिया था, जिसका नाम उन्होंने निवित्या रखा था। नित्यम और वानी की बेटी निवित्या। निवित्या अभी छः महीने की थी। वानी भी पटना में ही एक स्कूल में पढ़ाती थी, जो स्कूल घर के पास में ही था। कंचन और वानी मिलकर पूरा घर संभाला करती थी। वहीं निवित्या भी बहुत क्यूट और चंचल थी, जिसकी किलकारियों से पूरा घर गूंज उठता था। वानी और हरि एक दूसरे का साथ पाकर बहुत खुश थे। हरि ने मेहनत करके बिल्कुल वैसा ही घर बनाया था जैसा उसके मम्मी पापा ने बनाया था, जैसे वो बचपन में रहा करता था। हरि और वानी दो ऐसे लोग जो एक दूसरे से बिल्कुल अलग थे। इन दोनों की लाइफ में कई उतार चढ़ाव आए, पर किस्मत ने इन दोनों को मिलाया। तो I hope guys आपको ये स्टोरी भी पसंद आई हो और मैंने ये स्टोरी बहुत मेहनत करके और बहुत मतलब मैंने पूरी जान लगा दी है इस स्टोरी में। आपको कैसी लगी मुझे ज़रूर बताइएगा गाइज़, और आपको ये एंडिंग कैसी लगी आपको तो मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। प्लीज़ गाइज़ आप कमेंट बिल्कुल भी नहीं कर रहे हैं, जो लोग कमेंट कर रहे हैं मैं उनसे बहुत ज़्यादा खुश हूँ। स्पेशली thank उन लोगों के लिए जिन्होंने मुझे हमेशा कमेंट किया, मुझे मोटिवेट किया स्टोरी लिखने के लिए। स्पेशल थैंक यू उन सब के लिए। And I love you so much आप सभी को जो आप मुझे इतना प्यार दे रहे हैं, इतना सपोर्ट कर रहे हैं और आप स्टोरी को पसंद कर रहे हैं। अगर आपको ये स्टोरी और इस ये पूरी स्टोरी पसंद आई हो तो इस वाले एपिसोड में ज़रूर लाइक कीजिएगा और मुझे ज़रूर कमेंट में बताइएगा कि आपको इस टाइप की स्टोरियाँ और भी पढ़नी है या नहीं, आप और सुनना चाहते हैं तो मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। Thank you for watching और बने रहिए मेरे चैनल ऐसे ही रोमांटिक Gengster love story सुनने के लिए। Thank you.